हेलो एवरिवन केसो आप सब लोग छीत रहे होना छीत नहीं चाहिए तो स्वागत करता हुआ आप सभी के अपने चैनल में जिसका नाम है नो इफ नो कैन ओंडी इहुई देट में सो गाइज अभी हम लोग कवर करेंगे जो न्यूजरेंड बास्वेडबल लिख का मैच खेला जाने वाला है तारहना कि माउंटेनर सुषिद मनवन तुछ जेट्स के बीच में ये मैच खेला जाएगा लास्ट मैच के स्टैट्स ये वाले मैच के लिए प्रवाइबल लाइन ये सारे अपडेट मेरे यूटूब के वीडियो में मिलेंगे तो वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना मत ठीक है और राइट सेर में जो आपको ये बेल लाइकन दिख रहा है उसको प्रेज जरूर करके रखना ताकि आपको टाइम टूटिप्रिक देख सकतो 189 से लास्ट मैंच इन्होंने लॉज किया था परफोर्मस की बात करें ये तो देख सकतो जे डॉबलास 15.7 रिबाउंट टू असिस 35 में हिलिया 22.5 रिबाउंट 8 असिस 35 में मार्सल जोन 15.4 रिबाउंट 2 असिस 34 में में रिकी रोजर 6.2 रिबाउंट 5 असिस 31 म में ठीक है तो ये परफोर्मस था बात करेंगे तो यहाँ पर टार्ना की माउंटेनर्स ठीक है लास्ट के दो प्लेयर आप देख सकतो तो बेली नोवेर 2 रिबाउंट 12 मिनिट्स स्कॉट टेलफर 1 रिबाउंट 9 मिनिट्स और 3 मैंट से 25 सेकंड खेले थे तो ये तीनों को बात करेंगे 73-82 से लास्ट मेंट इनोंने विल किया था जे बहनन थे टॉप पाफामर टॉप रिबाउंडर 12 पॉइंटीन रिबाउंट 8 असी 38 मिनिट्स में जेड नजदवाई 14 पॉइंट 15 रिबाउंट 3 असी 34 मिनिट्स में और क्रॉफर 23 पॉइंट 2 रिबाउंट 12 31 मि में मोमड इस सब्स्कांद 4.2 रिबाउंट 3 इस्ट लिबाउंट 24 मिद्स में के सेप्चिम के बात करेंगे टिम के पाइबल combination के दरब तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं पॉइंट गार से मैंने पिक ए टी कूपर को रिकी रोजर गाई स्टार्ट करेंगे अगर आप क्रेडिट मैनेज कर सकते हो तो यहाँ पर के प्लेस पर रिकी रोजर को लेना शुटिंग गार से यहाँ पर पिक किया है मैने अबली नोवेल को हिलर अगर आप जहां तो ले सकते हो क्योंकि क्रेडिट इशू होने वाला है तो हिलर यहाँ पिल मैं आपको बना दोंगा आगे जे बोनन और जे डगलस मैंसे आप किसी दो को ही अपने टीब में रख सकते हो यहांसे क्रेड अगर मैनेंच हो सकता है तो KS Harman को आप अपने टीब में पिक कर सकते हो से मैंने पिक है जे डगलस को और और क्रोफर को क्रेड सेविंग की अगर बात करेंगे तो यहाँसे आपके लिए टेलफ और प आपिक रहेंगे पीफ से मैंने पिक किया है मार्सल जोन्स और स्कॉट विलेट को ठीक है यहाँ से नाज दुआ है आपके लिए अच्छे उप्शन है ग्रैंड लिंग में आप इसे जरूर ट्राइ करना सेंटर से बाद में यहाँ से मैंने पिक के जेब भाहनन को और सी डेविंसन को टेमार आगे इस क्रेट बहुत जादा है और वे बेंच से खेलता है तो इसको भी आप ब्रैंडिंग में ट्राइ कर सकते हो टीम प्यू की अगर बात करेंगे तो SP मेंने पिलाल के लिए किया जेब भाहनन को अगर आप चाहो तो SP PP यहाँ से आप रिवर्ज भी कर सकते हो ठीक है सेकेंड कॉर्मिनेशन के अगर आप बात करेंगे अगर जेब भाहनन आज की मैच में फ्लॉप जाते है तो यहाँ पर आप बली नोवल के प्लेस पे हिलेर को पिक कर सकते हो फिलाल के लिए मैं जेब भाहनन के साती जाओंगा तो यहाँ से आप देχ सकते हुआ जो हमाला पहला टीम था वही मैं प्रेफर करओंगा SP मैंने किया है यहाँ से बाहनन को और PP किया है दिवांटस डगनर्स को तो लाइनप के बाद कुछ चैन्ज देस आते है किसी प्लेयर की जो रिपोर्ट आती है तो उसके रिलेटेड सारे अपडेट मेरे टेलिग्राम चैनल रोही देटमेन पे आपको प्रोइड के जाएंगे गाइस तो अल्टस पर दिस मैच दो यूर बैस और वन्स अगें थैंक यू फोर वाचिं दिस वीडियो